रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जाने के लिए आप हमार चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जै माता दे स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों वैदिक जोतिश में मंगल का राशी परिवर्तन को एक महत पून घटना माना गया है मंगल को ग्रहों का सेना पती माना जाता है बता दे कि मंगल ग्रह उर्जा साहस और पराक्रम का कारक है मंगल क्रह का जब किसी राशी पर गोचर होता है तो उस राशी के साथ ही सभी बाराशियों पर इसका प्रभाव अवश्य ही देखने को मिलता है ऐसे में दोस्तों कल सुभ मंगल क्रह कुम राशी को छोड़कर मीन राशी में प्रवेश करने वाले हैं बता दें कि मंगल का मीन राशी में यह गोचर 27 जून 2022 तक रहेगा और इस कारण से कई राशियों के लोगों पर इसका असर होगा जो तिश के मताबिक ब्रहस्पती और शुक्र पहले से ही मीन राशी में स्थित हैं और इस बीच ब्रहस्पती और मंगल का मंगल गुरु योग अलग-अलग राशियों पर अलग-अलग परिणाम देगा आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि मंगल गुरु की राशी परिवर्तन से किन-किन राशी के लोगों को इसका फायदा होगा और ऐसी कौन सी राशियां हैं जिने इस दोरान सावधा रहने की जरुवत है तो आपसे अंदरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें साथी साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जैमा लक्ष में जरूर लिख दें तो चलिए शुरू करते हैं बात करें अगर मेश राशी की तो बता दें कि मेश राशी के लोगों की रूची इस दोरान धारमिक कारियों में बढ़ेगी वहीं तरक्की के आपके नई रास्ते खुलेंगे लेकिन इस दोरान परिवार में तनाव रह सकता है अनावश्यक खर्चे आपके बढ़ेंगे कारिश शित्र में भी चुनौतियां आपके आ सकती हैं पैसों का लेन देना पिस दोरान ना करें निता आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है बात करें अगर हम वृषब राशी के तो बता दे कि वृषब राशी के लोगों को अचानक धनलाब हो सकता है नौकरी मिलने की भी समभावना है व्याबार करने वालों को भी लाब हो सकता है इस दोरान प्रेम संबंदों में गलत फैमियों को आप जगा ना दें और अपने कुरोध पर नियांतरन रखें दोस्तों अगर हम बात करें मिथुन राशी की तो बता दें कि मंगल के गूचर से कारेशेतर में आपका दब दबा रहीगा मान सम्मान में आपके वृद्धी होगी सरकारी सेवकों की पदों नती हो सकती है नया घर घरिने के भी योग बन रही हैं इस दोरान आप क्रोध पर नियांतरन रखें जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा और आपस में प्रेम भी आपका बढ़ेगा बात करें अगर हम करक राशी की तो अगर आप कोई नया स्टार्ट अप शुरू करने की सोच रही हैं तो आपको इसमें सफलता आवश्य मिलेगी नौकरी और व्यापार में लाब मिलेगा इस दोरान आप उर जावान रहेंगे और मेहनत भी करेंगे जिसके प्रडाम सरूप आपके सभी काम पूरे होंगे नया घर खरेदने के भी योग आपके लिए बन रही हैं दोस्तों बात करें अगर हम सिंग राशी की तो मंगल का मीन राशी में गोजर सिंग राशी के लोगों के लिए चनौतियां लेकर आएगा हाला कि आप इस चनौति को बखो भी पूरा करेंगे और आपकी जीत होगी सेहत का ध्यान आपको इस दुरान रखना होगा विशेश कर माता पिता की सेहत का आप ध्यान रखें पैतरिक संपत्ति को लेकर विवा हो सकता है धार में गियातर पर आप जा सकते हैं विध्यारतियों के लिए समय अच्छा है बात करें अगर हम कन्या राशी की तो कन्या राशी के लोगों को इस दुरान कारे शित्र में सफलता मिलेगी नया वैवसाय शिरू करने के लिए अच्छा समय है पैसों का लेंदेन में सावधने आप बरते विवा के प्रस्ताव आपको आ सकते हैं दामपत्ते जीवन में आपके मधूरता बढ़ेगी परिवार में कोई मनमुटाव चल रहा है तो वह दूर हो जाएगा घर में सुक्षानती भी आपकी बनी रहेगी बात करें अगर हम राशी तुला की तुला राशी के लोगों को स्वास्त का ध्यान रखना होगा भागिया आपका साथ देगा धनलाब होगा कला शेत्र से जुड़े लोगों को लाब होगा गलत काम बिलकुल ना करें वरना आपको कोट जाना पड़ सकता है वहन का उपियो करते समय सावधानी बरती वरना दुरगट ना हो सकती है हनुमान जी की पूजा करने से आपको यह जोरान लाब होगा बात करें अगर हम वरिश्चक राशी की तो कारे शेत्र में आपको यह जोरान सफलता मिलेगी लाब भी होगा खर्चे बढ़ेंगे लेकिन बच्चत करना आपको सीखना चाहिए आध्यातम में रुची आपकी बढ़ेगी प्रेम संबंदों में तनाव रह सकता है सैयम से बात करके गलत फैमियों को सुलजाना आपके लिए बहतर होगा संतान पक्ष से जुड़ी कोई समस्या है तो वह भी अब दूर हो जाएगी बात करें अगर हम राशी धनू की तो भूमी लाब के योग है प्रमोशन भी आपका हो सकता है आर्थिक सिती आपकी मजबूत होगी कुरोध पर अपना नियंदर रखे धन लाब के सितीया बनी हुई है मकान खरिदने के भी योग है माता के स्वास्त का आप ध्यान रखे साथी बहस करने से बचे हनुमान जी की पूज़ा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर होगी बात कर यह मकर राशी की तो मान प्रतिष्ठा में आपके रिद्धी होगी भाही बहन का आपको सही योग मिलेगा कारी शित्र में प्रमोशन हो सकता है व्यपार अगर आप करते हैं तो यह फलता भूलता रहेगा सरकारी नौकरिस जोड़े होने पर आपको लाब होगा शत्रू आपका हिस दोरान कुछ भी नहीं बेगाड़ पाएंगे कर्ज से आपको मुक्ति मिलेगी जीवन में आपके सुक्षान्ती बनी रहेगी दामपत्य जीवन में आपके प्रेम बढ़ेगा बात करें हम कुम राशी की तो मंगल का मीन राशी में गोचर जीवन की परिशान्यों को आपके कम करेगा हाला कि आपके जीवन में चनौतियां बनी रहेंगी आर्थिक पक्षाप का मजबूत होगा और लाब भी होगा क्रोद पर अपने आप नियांतर्ण रखे यदि अपने शेर बजार में पैसा लगाया है तो अचानक धनलाब होने की संभावना है बात करें अगर हम मीन राशी की तो धार्मिक सलोप पर जाने के योग बन रही है मंगल आपकी राशी में गोचर कर रहा है और यह गोचर आपके लिए भागशाली साबित होगा आपकी पराकरम में वरिद्धी होगी कारिशित्र में सफलता मिलेगी आयके श्रोत आपके बढ़ेंगे धनलाब भी होगा जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनकी तलाश अब खतम होगी दोस्तों आप से यंद्रोध है कि आप कमेंट बॉक्स में सच्छे मन से जै मातादी जरूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेर आवश्य कर दें